आपने एक बात नोट की होगी, कौन सी देखो, चर्चा जब हम करते हैं हमारे राजस्थान में प्रमुख वनस्पति को लेकर, प्रमुख वनस्पति, अच्छा प्रमुख वनस्पति के अंदर यदि मैं चर्चा करूं, देखिए सर्वाधिक जो एग्जामिनर क्वेश्चन पूछता है, जिन वनस्पतियों से रिलेटेड क्वेश्चन पूछता है, उसमें देखिए सबसे महत्वपूर्ण तो है आपके सामने एक ये शुष्क सागवान वन, इंपॉर्टेंट, बहुत प्रसिद्ध क्वेश्चन है राजस्थान के अंदर शुष्क सागवान के वन। देखिए शुष्क सागवान के वनों की हम चर्चा करते हैं तो याद रखिएगा ये हमारे राजस्थान के किस भाग में है, तो आप कहेंगे सर दक्षिण राजस्थान, दक्षिण राजस्थान। लेकिन जब मैक्सिमम यानी कि सर्वाधिक कौन से जिले में है तो आपको विशेष तौर पर ध्यान रखना होता है बांसवाड़ा। बहुत प्रसिद्ध क्वेश्चन है ये। सागवान सर्वाधिक <coughs> कौन से क्षेत्र में है तो विशेष तौर पर ध्यान रखिएगा आपके दक्षिणी राजस्थान में, और सर्वाधिक कौन से जिले में है तो फिर याद रखिएगा बांसवाड़ा। ये क्वेश्चन सर्वाधिक बार पूछा है, ठीक है, याद रखिएगा। अच्छा अगली बात ये भी विशेष है कि 250 मीटर से 450 मीटर की ऊंचाई तक ये आपके वन पाए जाते हैं। कौन से, याद रखिएगा शुष्क सागवान वन, बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट है ये, ठीक है। ये तो तीन फैक्ट हो गए बड़े महत्वपूर्ण। तीन फैक्ट आपने ये पढ़े, कौन से आपके सामने आता है राजस्थान के अंदर सालर या सालवन, इनकी हम चर्चा करते हैं तो सबसे पहली बात कि ये सालर या सालवन कौन से क्षेत्र में है, तो आप कहेंगे सर अरावली क्षेत्र में। कौन से क्षेत्र में है मेनली, याद रखिएगा अरावली क्षेत्र में। अच्छा ये पाए भी कहाँ जाते हैं, याद रखिएगा 450 मीटर से अधिक ऊंचाई वाले क्षेत्र में, ये भी इंपॉर्टेंट है। और याद रखिएगा कि ये जो सालर या सालवन है, याद रखिएगा गोंद उत्पादन का अच्छा स्रोत है, गोंद उत्पादन का याद रखिएगा अच्छा स्रोत, ये बड़ा ही महत्वपूर्ण बिंदु है। तो एक तो आपके शुष्क सागवान और एक सालर वन, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ये जो वनस्पति है आप लगभग कोई भी पुराने पेपर उठाकर देखेंगे तो आपको ये क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। जैसे इसके अलावा देखिए, और इसके अलावा है आपके सामने नंबर तीन, ये ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। कौन सा? वो है आपके सामने उपोषण कटिबंधीय सदाबहार वन। उपोषण कटिबंधीय सदाबहार वन, ये कौन से क्षेत्र विशेष में है? तो आपको याद रखना है कि ये पाए जाते हैं आपके माउंट आबू क्षेत्र में। माउंट आबू ऑप्शन में आ जाएगा या फिर आ जाएगा आपके आबू या फिर पर्वतीय क्षेत्र में। पर्वतीय क्षेत्र पता ही है आपको कौन से जिले के अंदर है, तो आप कहेंगे सर सिरोही में। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट। लगभग आप देखेंगे कि आपको एग्जामिनर सदाबहार वन या ऐसे ही बोलते हैं सदाहरित वन, सालर या साल वन या फिर कौन सा शुष्क सागवान। अच्छा, इसके अलावा इसके अलावा आप देखेंगे तो वो है आपके सामने नंबर फोर खेर वृक्ष। कौन सा वृक्ष है? खेर वृक्ष। अच्छा, खेर वृक्ष की हम बात करते हैं तो याद रखिएगा एक तो इसका <clears throat> scientific name वो है आपके सामने अकेशिया कटेचू। अच्छा, ये जो खेर वृक्ष है याद रखिएगा इससे क्या प्राप्त होता है? याद रखिएगा कत्था का एकत्रण होता है। अच्छा, कौन से भाग से होता है? याद रखिएगा मध्यवर्ती भाग से। अच्छा, कौन सी जाति द्वारा किया जाता है? याद रखिएगा कथोड़ी जाति द्वारा। और मुख्य यदि जिलों की हम बात करेंगे तो वो हो जाएगा आपके सामने उदयपुर, चित्तौड़गढ़, सवाई माधोपुर, ये विशेष क्षेत्र है। किससे संबंधित है? खेर वृक्ष से, याद रखिएगा इंपॉर्टेंट। ठीक है, acacia catechu, very very important, याद रखिएगा। अब देखिए इसके अलावा यदि हम किसी और विशेष वनस्पति की चर्चा करते हैं तो वो है आपके सामने नंबर पांच महुआ। महुआ साइंटिफिक नेम की हम चर्चा करेंगे तो वो है आपके मधुका लोंगाफोलिया। मधुका लोंगाफोलिया। और आप सब जानते हैं कि महुआ जो है इसे कहा जाता है आदिवासियों का कल्प वृक्ष। क्या कहा जाता है इसे? याद रखिएगा आदिवासियों का कल्प वृक्ष। क्योंकि ये जो महुआ वृक्ष है याद रखिएगा इस महुआ वृक्ष से आदिवासियों को पेय पदार्थ यानी कि ग्रामीण क्षेत्रों के अंदर याद रखिएगा इसी महुआ से प्राप्त की जाती है महुड़ी यानी कि देशी शराब।
महुड़ी यानी कि देसी शराब, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है आपके सामने ये भी। अच्छा, इसके अलावा नंबर सिक्स बिंदु की मैं बात करता हूं तो वह है आपके सामने प्लास। प्लास या फिर इसी का नाम है आपके ढाक, प्लास या ढाक, ठीक है। वैसे इसका साइंटिफिक नेम जो है वो है आपके ब्यूटिया मोनोस्पर्मा, ब्यूटिया मोनोस्पर्मा, याद रखिएगा, ठीक है। ये जो प्लास या ढाक है इसे क्या कहा जाता है, तो आप कहेंगे सर इसे कहा जाता है द फ्लेम ऑफ फॉरेस्ट, यानी कि जंगल की आग, यानी कि वन की ज्वाला, द फ्लेम ऑफ फॉरेस्ट यानी कि जंगल की आग, या फिर क्या बोलते हैं ज्वाला। अच्छा, एक इंपॉर्टेंट नंबर सात वो है आपके सामने बांस। बांस को क्या कहा जाता है? बांस को कहा जाता है आपके, वैसे साइंटिफिक नेम की चर्चा करूं तो वो है बम्बूसा वेलगेरिस। और वैसे भी आपको पता है कि बांस को कहा जाता है आदिवासियों का हरा सोना। क्या कहा जाता है? याद रखिएगा, आदिवासियों का हरा सोना, याद रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। और बांस जो है याद रखिएगा ये विश्व की सबसे लंबी क्या है? घास, विश्व की सबसे लंबी घास, इसे क्या कहा जाता है? याद रखिएगा, आदिवासियों का हरा सोना। अच्छा, अब आप कोई भी पुराना पेपर उठाकर देखेंगे तो आप देखेंगे कि एग्जामिनर ने या तो फिर शुष्क सागवान वन राजस्थान के दक्षिणी भाग के अंदर सर्वाधिक है बांसवाड़ा में, और वैसे पूछा जाए कि ये सर्वाधिक कौन से अभ्यारण्य में है तो याद रखना है ये पाया जाता है आपके सीता माता अभ्यारण्य में। ये भी एक अच्छा क्वेश्चन है कि ये सर्वाधिक कौन से अभ्यारण्य में देखने को मिलता है, याद रखिएगा सीता माता अभ्यारण्य में। कौन से वन है? सागवान वन, ठीक है। कितनी ऊंचाई तक? तो 250 से लेकर 450 मीटर की ऊंचाई तक पाए जाते हैं। बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। इसके अलावा आपके सामने सालर या साल जो वन है ये अरावली क्षेत्र के अंदर है, 450 मीटर से अधिक ऊंचाई पर है, और याद रखिएगा गोंद उत्पादन का बहुत अच्छा स्रोत है ये, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। फिर नंबर तीन पर हम बात करते हैं तो याद रखिएगा वो है आपके उपोष्ण कटिबंधीय सदाबहार वन। कौन से क्षेत्र में है? माउंट आबू विशेष क्षेत्र में। ये भी पूछा जाता है कि सदाबहार वो जो वन है वो किस प्रकार की जलवायु में, तो आपके सामने है उपोष्ण कटिबंधीय, ये भी विशेष है, याद रखिएगा।
एक विशेष और ये याद रखिएगा इंपॉर्टेंट कि ये जो खेर वृक्ष होता है, एक तो इसका साइंटिफिक नेम याद रखना है और याद रखिएगा इससे क्या उत्पादन होता है और ये सर्वाधिक कहाँ है। अच्छा, इसके अलावा याद रखिएगा महुआ जो है आदिवासियों का कल्प वृक्ष, इससे क्या प्राप्त होता है, और एक इंपॉर्टेंट आपके सामने कि जंगल की आग या वन की ज्वाला किसे कहा जाता है, और एक है आपके सामने बांस। आप अपनी इच्छा से कोई सा भी राजस्थान के अंदर चाहे आरएसएसबी बोर्ड हो या आरपीसी, कोई सा भी पेपर आप डाउनलोड करेंगे तो आपको वनस्पति से रिलेटेड इन सात महत्वपूर्ण बिंदुओं से कोई ना कोई फैक्ट जरूर मिलेगा। या तो सागवान वन पूछ रखा होगा, या फिर सदाबहार वन पूछ रखा होगा, या फिर सालर वन पूछ रखा होगा, या फिर खेर वृक्ष की बात कर रखी होगी, या महुआ की बात होगी, या फिर फ्लास की बात होगी, या फिर बांस की बात होगी। ये इतने महत्वपूर्ण पांच बिंदु हैं कि लगभग हर एग्जाम के अंदर आपको घूम फिर के इनसे रिलेटेड क्वेश्चन मिल जाएगा। ठीक है, तो ये तो आपको याद करने ही करने हैं, इंपॉर्टेंट है। ठीक है, स्टार लगा लीजिएगा कि लगभग हर एग्जाम के अंदर यहां से क्वेश्चन आते ही आता है आपके। सागवान है, सालर है, सदाबहार है, खेर है, आपके महुआ है, प्लास है और बांस है। ठीक है, बांस जो है इसे क्या बोलते हैं, आदिवासियों का हरा सोना कहा जाता है। जैसे आप पढ़ते होंगे, जैसे देखिए सोना जो है, चलिए जैसे आप कमेंट करके बताइएगा, जैसे आपको पूछा जाता है कि सफेद सोना किसे कहा जाता है, कमेंट करिएगा। जैसे पूछा जाता है आपको पीला सोना किसे कहा जाता है, कमेंट करना। जैसे आपके सामने वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हरा सोना किसे कहा जाता है, और जैसे आपके सामने है कि काला सोना किसे कहा जाता है, तो आप कहेंगे सर सफेद सोना जिसे कहा गया है वह है कपास, फसल के आधार पर किसे बोलते हैं, कपास। अच्छा, हरा सोना जिसे कहा जाता है वो क्या है आपके, आप कहेंगे सर बांस। पीला सोना जिसे कहते हैं वो कौन सा है, आप कहेंगे सर सरसों। और काला सोना किसे कहते हैं, तो याद रखिएगा कृषि से संबंधित बात करते हैं तो अफीम है, और वैसे लिक्विड की बात करेंगे तो पेट्रोलियम। ठीक है, हाँ।